हाई दोस्तो मेरा नाम शिवानी है और मैं इंटरनेट फ्रीडम फाउंडेशन के साथ काम करती हूँ शायद आपको याद होगा कि मैंने इस सीरीज के सबसे पहले विडियो में आपको टू स्टेप वेरिफिकेशन यानी टू एफे के बारे में जानकारी दी थी और उसे आपके अलग-अलग online services और accounts में enable करने के फाइदे बताई थे Social media accounts जैसे services में 2FA enable करने से आपकी accounts में सुरक्षा की एक और layer जुर जोजाती है इससे दूसरे किसी भी इंसान के लिए आपके अकाउंट में घुज कर आपकी नीजी जानकारी प्राप करना मुश्किल हो जाता है उस पहली वीडियो को देखने के बाद कई सारे लोगों ने हमें ये फीडबैक दिया कि हमने उस वीडियो में एक भी डेमो नहीं दिया था तो इसलिए आज मैं आपको बिल्कुल आसान शब्दों में 2FA का सेटप समझाने वाली हूँ अगर आप चाहें तो आप इस वीडियो को देखते हुए मेरे साथ साथ अपना 2FA सेटप कर सकते हैं आज हम देखेंगे कि जीमेल अकाउंट पर 2FA कैसे एनेबल करते हैं अगर आप याहू या आउटलुक जैसे दूसरी इमेल सर्विस का इस्तमाल करते हैं तो ये प्रॉसेस आपके लिए थोड़ा अलग हो सकता है लेकिन 2FA सेटप करने में मैं जिन आप्स का इस्तमाल करने वाली हूँ वो आप आप किसी भी इमेल सर्विस पर यूज़ कर सकते हैं तो चलिए शुरू करें तो दोस्तों चलिए देखते हैं कि आपको आपके जीमेल अकाउंट में टू स्टेप वेरिफिकेशन कहसे शुरू करना है तो जब आप अपने अकाउंट में लॉग इन करेंगे तो आपको एक ऐसा पेज दिखाई देगा इसके टॉप राइट कॉर्णर में आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है उसके बाद आपको सी ओल सेटिंग्स पर जाना है वहाँ जाने के बाद आपको ऐसा एक page दिखाई देगा यहाँ पे आपको accounts and import के option पर जाना है जब आप यहाँ क्लिक करते हैं तो आपको change account settings के अंडर other google account settings का option दिखाई देगा उस पे click करें जब आप other google account settings पर click करेंगे तो आपको एक ऐसा page नजर आएगा यहाँ पे आपको left hand side में security option पर click करना है two step verification का एक option नजर आएगा two step verification के option पर click करना है Gmail में two step verification setup करने की एक दिक्कत यह है कि आपको वो आपके mobile number के बिना 2FA setup नहीं करने देते get started पर click करें यहाँ पर वो आपसे आपका password मांगेंगे उसे enter करें Gmail में आपको आपके phone number के बिना two step verification setup नहीं करने देते इसलिए हमें हमारा phone number डालना पड़ेगा पर हम उसे बाद में निकाल भी सकते हैं पर फिलाल के लिए अपना phone number एंटर करें और text message option पर click करें ताकि आपका OTP आपको मिल सकते आपको Google से text message के जरीए एक code आएगा उसे यहाँ पर enter करें और फिर code enter करने के बाद next पर click करें जो आप अपना pin डालेंगे तो आपके पास यह page आएगा यहाँ पर turn on two step verification पर click करें अब आपका two step verification आपके email ID पर enable हो चुका है पर हमारा काम यहाँ पर खतम नहीं हुआ text based verification काफी insecure होता है और इसलिए हम 2FA के कुछ और method setup करेंगे जो ज्यादा secure होते हैं, ज्यादा private होते हैं और जिसे आसानी से intercept नहीं किया जा सकता तो सबसे पहला method है backup code setup करने का यहाँ पर आपको backup code का एक option नजर आएगा उसके वहाँ पर setup पर click करें यहाँ पर आपको कुछ numbers नजर आएंगे इसे print कर ले या download कर ले और इन numbers को download करने के बाद इसे कहीं पर समहाल के रखें आपकी वो घर की तिजोरी हो सकती है कोई बिलकुल सुरक्षित जगा पर आपको इन numbers को रखना है क्यूंकि अगर आपके पास कभी आपका phone ना हो और अगर आप अपने phone के जरिये अपने account में login ना कर सके तो यह backup codes आपके बहुत काम हैंगे तो अब आपने अपने backup codes भी setup कर लिये हैं अब हम एक और two-factor authentication के method पर नजर डालेंगे जो है authenticator app इस वीडियो के description में मैं free OTP authenticator app की एक link डाल रही हूं यह एक ऐसा app है जिसे आप अपने account में अपने gmail account में login करने के लिए use कर सकते हैं यह आपका two-step verification का एक और जरिया है आपको यहाँ पर अपने authenticator app की option पर setup पर click करना है जैसे कि मैंने कहा था कि आप जो अपना free OTP app खोलेंगे तो आपको एक plain white color का screen दिखाई देगा पर उपर आपको एक QR code का symbol भी दिखाई देगा उस पर tap करें और इस code को scan करें जैसे ही यह code scan होगा आपके free OTP app पे आपका यह gmail account दिखाई देने लग जाएगा यहाँ पर आपको next पे click करना है अब जो आपका gmail account एड हुआ है वहाँ पे आपको तुरंत OTP नजर नहीं आएगा वहाँ पे आपको 6 dash नजर आएंगे उस पर एक बार tap करें जैसे ही आप उन dashes पे tap करते हैं आपके free OTP app पे आपको एक 6 digit number दिखाई देगा उसे यहाँ पर add करें यह number हर 30 second में बदलता रहता है इसका मतलब यह है कि इस number को एक पार अगर आपने use कर लिया तो इसे और आप फिर से use नहीं कर पाएंगी क्योंकि यह हर 30 second में बदलता है तो कोई भी दो number बिलकुल सेम नहीं होते और अब आपने आपका two step verification खत्म कर लिया है अब आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि आपके two step verification के तीन methods enable हो गए है एक authenticator app है जो आपका free OTP authenticator app होगा जो आपके phone में होगा एक आपका text message based verification है जो मेरा सुझाव होगा जिसे आप बिलकुल भी ना use करे और अगर आपके पास आपके phone का access ना हो तो आप अपने backup codes जिसको आपको बिलकुल सम्हाल के रखना है उसे यहाँ पर use कर सकते है तो यह था two step verification के setup अब देखते हैं कि two step verification से हम login कैसे कर सकते हैं तो पहले मैं अब अपने इस account से sign out करूँगी अब चलिए sign in करने की दो बारा कोशिश करते हैं अपना password डालिए अब यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा get a verification code from the Google Authenticator app अगर आपके पास आपका phone नहीं है तो आप try another way पे click करके अपने backup code यहाँ से add करके अपने account को access कर सकते हैं अगर आपके पास आपका phone है तो आप अपना verification code यहाँ पे डाल सकते हैं यहाँ पर Google Authenticator app लेका है पर क्यूंकि हम free OTP यूज़ कर रहे हैं क्यूंकि हम Google को हमारा data और नहीं देना चाहते इसलिए हम free OTP Authenticator यूज़ कर रहे हैं तो आप अपने app को खोल कर यहाँ पे आपका six digit code डालिए अब अगर आप चाहें तो आप अपने account में से आपका text message आपका phone number भी निकाल सकते हैं तो अगर आप left hand side पे security पर click करेंगे और two step verification के पास जाएंगे और वहाँ पर click करेंगे आपको अपना password फिर से डालना पड़ेगा यहाँ पे आपको आपका phone number दिखाई देगा आप यहाँ पे click करके remove phone कर सकते हैं पर मेरा सुझाव यह होगा कि इससे पहले आप अपना phone निकाल दे आप एक दो बार खुझ से authenticator app या backup codes का इस्तेमाल करते हुए login करने की कोशिश करें और जब आप बिलकुल sure हैं कि आप two step verification के method से बिलकुल अच्छी तरीके से समझ गए हैं तो आप अपना phone number निकाल सकते हैं तो दोस्तो यह था आपके Gmail पे आपको two step verification कैसे setup करना है उसका एक छोटा सा tutorial तो दोस्तो अपनी email पर आप इन steps को follow करते हुए आपका two fa setup कर सकते हैं अगर आपको अपने social media accounts या दूसरे किसी email accounts में भी two fa enable करना हो तो आप free otp authenticator वहाँ भी इस्तमाल कर सकते हैं ज्यादातर apps में आप उनकी security settings में जाकर two fa enable कर सकते हैं इस video के description में कुछ links हैं जो आपको आपके social media accounts और दूसरे email services में two fa enable करने में मदद करेंगी अगर आपको ये video अच्छा लगा तो प्लीज इसे अपने दोस्तों और घरवालों के साथ शेर करें अगर आप हमें कोई भी feedback या ideas देना चाहते हैं तो इस video के नीचे comment करें इस video को बनाने और edit करने में मेरी colleague फरकंदा जहूर का भी योगदान है आज IFF आपके सहयोग से ही इतना आगे बढ़ पा रहा है अगर आपको हमारा काम पसंद है तो प्लीज डोनेट करें और अपने आस पास की सभी लोगों को हमारे काम के बारे में बताएं धन्यवाद